नमस्कार अदाव सस्रिकाल दोस्तों बिग बॉस सीजन 15 से जोड़ी बड़ी खबर को लेकर आप सभी दर्श्वों के सामने हाजिर हैं बिग बॉस सीजन 15 का घर और बीते साल इसी घर से विजेता बनी थी रूबीना दिलेग रूबिना दिलेक बिक बॉस सीजन 14 की ट्रोफी को अपने नाम पर करकर अपने नाम का परचम हर तरब पूरी तरह से लहराया था सल्मान खान से डाट का सामना कर चुकी रूबिना दिलेक इसके बाद रूबिना दिलेग हर वीकेंड के वार में सलमान खान से डाट खाने के बाग उतनी ही मजबूती से खड़ी होती थी रूबिना दिलेग अब ये क्या, रूबीना दिलेग को यार आखिर किस वज़े से करने लगे सल्मान खान इस वीकेंड के वार में और सल्मान खान ने आखिर रूबीना दिलेग की कमपारिजन जो है तेजस्भी प्रकास से क्यूं किया ये बात हम आपको बताएंगे, चोकाने वाली है बात, लेकिन ये बात हम आपको पूरे विस्तार से बताएंगे दोस्तों, लेकिन इससे पहले चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चानल को आप सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के घंटे को नहीं दबाया है, तो ब रूबिना दिलेक के ट्रेस में काफी जादा वर्क होता है, काफी वर्क होता है रूबिना दिलेक उस ट्रेस में काफी बला के खुबसूरत दिखाई दे रही होती है दोस्तों, बीते साल की ये बात है, अब यहाँ पर सल्मान खान, सल्मान खान उस वक्त भी रूबिना दिले रूबीना दिलेक की खुब्सूरती की तारीफ करते हैं और तारीफ करते हुए बहुती अच्छी तरह से कॉंपलिमेट करते हुए नजर आते हैं अब उसी कलर के ड्रेस में नजर आएंगी इस वीकेंड के वार के एपिसोड में तेजस्वी प्रकाश गोल्डन कलर के खुब् तेजस्वी प्रकाश के same color की dress होने की वज़े से और रूबिना दिलेक की तरह ही बालों को पूरी तरह से सजाएंगी तेजस्वी प्रकाश और उनका look भी ठीक वैसा ही होगा जैसे रूबिना दिलेक का था अब इसी वज़े से सलमान खान रूबिना दिलेक की comparison जो है तेजस्वी प्रकाश से करेंगे या फिर तेजस्वी प्रकाश की comparison रूबिना दिलेक से करेंगे और साथी साथ कहने वाले हैं कि मुझे तेजस्वी प्रकाश मुझे तुम्हारे लुक को देखकर रूबिना दिलेक की याद आगाई और इसी वज़े से रूबिना दिलेक को याद करते हैं नजर आएंगे सल्मान खान इसी वज़े से सल्मान खान रूबिना दिलेक को कंपरेजन करने वाले हैं तेजस्वी प्रकास से वैल इस पर आप क्या कहना चाहेंगे के दोस्तों वैल जिस तरह से रूबिना दिलेक ने बेक बॉस इसन 14 की ट्रोफी को अपने नाम पर किया था शायद उसी तरह से सारे के सारे वोटिंग पोल सारी की सारी चीजों में हलाकी तेजस्वी प्रकाश और करन कुद्रा के बीच में टकाटी की टकर चल रही है लेकिन ऐसा हो सकता है कि रूबिना की तरह ही देजस्वी प्रकाश भी ट्रोफी को अपने नाम पर कर लें वैल इस पर आप क्या कहना चाहते हैं दोस्तों कमेंट के दुरू आप हमें जरूर बताएं तब तक के लिए बनेर आपर यूटूब चानल के साथ